जो काम माननीय न्यायालय का है और सरकार कहीं न कहीं अपनी विकृत मानसिकता से ग्रसित होकर ये कुख्यात अपराधियों को Anand Mohan के नाम पर दो दर्जन से ज़्यादा लोगों को छोड़ने का जो खेल खेल रहा है, ये गलत है। और भारतीय जनता पार्टी साफ कह रही है कि अपराधी और भ्रष्टाचारी के साथ कोई सहानुभूति नहीं होनी चाहिए। माननीय न्यायालय संवैधानिक संस्था है, वो अपना निर्णय ले और उसके ऊपर छोड़ना चाहिए। आपने 2016 में Anand Mohan जेल से न रिहाई हो, इसके लिए आपने संशोधन किया और 2023 में उस वो बाहर निकले, इसके लिए संशोधन। ये दोहरा चरित्र और दोहरा व्यवहार कहीं ना कहीं अपराधी भ्रष्टाचारी का मनोबल बढ़ाएगा, जिससे अराजकता का वातावरण बनेगा और Bihar के लोग शर्मसार महसूस कर रहे हैं। ये बड़े भाई छोटे भाई हमेशा अपराधियों के पक्ष में खड़ा होकर Bihar की जनता की तबाही और बर्बादी की कहानी लिखी है।
ये केंद्रीय आईएएस एसोसिएशन है, उन्होंने भी निराशा जाहिर किया है और पुनः विचार करने के लिए Bihar सरकार।
ये हम पहले ही कहे कि अपराध और भ्रष्टाचार के विरुद्ध भारतीय जनता पार्टी हमेशा रही है और अपराध भ्रष्टाचारी कतई स्वीकार नहीं है। इसके विरोध में भारतीय जनता पार्टी पूरी जनता के बीच अपने विषय को लेके जाएगी।
BJP के कुछ नेता थे, वो पहले Anand Mohan को रिहाई को लेकर मांग कर रहे थे और अब आप लोग विरोध कर रहे हैं।
कोई नेता कभी अपराधी भ्रष्टाचारी के पक्ष में न रहा है, न रहेंगे। भारतीय जनता पार्टी का स्टैंड क्लियर है।